जब सैया भय कोतवाल तो डर काहे का। सोचिए, जब राजा ही चोर होगा तो न्याय की गुहार लगाने के लिए जनता किसके दरवाजे खटखटाएगी। मैं बात करूंगी आज मनीषा वाल्मीकि की। नाम तो आपने सुना ही होगा, चर्चाओं में रहा, तमाम नेताओं ने राजनीति करने की भी कोशिश की, लेकिन सोचिए आज ये वीडियो आप तमाम उन महिलाओं को दिखानी बेहद ज़रूरी है जो आपके घर की बहन बेटियां घर से बाहर जाकर पढ़ाई करती हैं, काम करती हैं, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ना जाने कितने दुख संघर्षों का सामना करती हैं। सोचिए बिल्किस बानो, पायल तडवी, मनीषा वाल्मीकि की, ये कुछ ऐसे नाम हैं जिनके साथ हुए हादसे आज भी हमारे जहन में इस तरीके से बैठे हुए हैं कि आज भी रोंगटे खड़े हो जाते हैं। सोचिए, उत्तर प्रदेश के हाथरस में एक विवश घटना होती है, एक दलित समाज की बच्ची मनीषा वाल्मीकि के साथ बर्बरता के साथ सामूहिक बलात्कार किया जाता है और उन बलात्कारियों को बाइज्जत बरी कर दिया जाता है। सोचिए किस तरीके से इस देश में जातिवाद की जड़ें मजबूत हैं कि बहुजन समाज की महिलाओं को अपने लिए कितना संघर्ष करना पड़ता है, बहुजन समाज की महिलाओं को किस तरीके से न्याय मिलने के लिए भी देरी होती है। काश मनीषा वाल्मीकि दलित समाज से ना होती, काश मनीषा वाल्मीकि के नाम के पीछे वाल्मीकि नहीं होता तो शायद न्याय के लिए तमाम संगठन, तमाम नेता आगे भी आ सकते थे, जिस तरीके से निर्भया कांड में हुआ। सोचिए किस तरीके से मनीषा वाल्मीकि के आरोपियों को रिहा कर दिया और उन पर लगे आरोपों को भी बाइज्जत बरी कर दिया गया। किस तरीके से बिल्किस बानो के आरोपियों को जेल से रिहा किया जाता है, उन्हें मिठाइयाँ खिलाई जाती हैं और उनका फूलों की माला पहनाकर स्वागत किया जाता है। कोलकाता में हुई एक घटना ने पूरे देश को झकझोर के रख दिया था। ममता बनर्जी का इस्तीफा तक मांगा जा रहा था। सोचिए तमाम लोग जो मनीषा वाल्मीकि के लिए उत्तर प्रदेश की जमीन पर उतरकर सड़कों पर आंदोलन कर रहे थे, आज तमाम लोग खामोश हैं क्योंकि मनीषा वाल्मीकि एक दलित समाज से आती है। सोचिए किस तरीके से दलित बच्चियों, महिलाओं, किस तरीके से उन्हें जातिवाद के आधार के साथ साथ उन्हें जेंडर भेदभाव भी झेलना पड़ता है। किस तरीके से इस देश में महिलाओं की सुरक्षा को लेके लगातार मुद्दा जो है गरमाता रहता है, सवाल उठता रहता है, लेकिन सरकार में बैठे तमाम नेता, अभिनेता, प्रवक्ता बड़े-बड़े दावे तो करते हैं, बड़े-बड़े होर्डिंग बैनरों पर महिलाओं का सम्मान करते हुए दिखाई देते हैं। लाल किले की प्राचीर से देश के प्रधानमंत्री कहते हैं कि महिलाओं को सशक्त करने की जरूरत है। सोचिए, अरे आपके देश में आपकी बच्चियां सुरक्षित नहीं है और आप देश को मजबूत करने की बात करते हैं, महिलाओं को मजबूत करने की बात करते हैं, देश को विकसित बनाने की बात करते हैं। हाथरस जैसी घटना में सोचिए रेप पीड़िता के आरोपियों को बाइज्जत बरी कर दिया जाता है क्योंकि एक वो विशेष जाति से आते हैं। सोचिए अगर आप उस हाथरस पीड़िता की फैमिली से मिलेंगे, परिवार से मिलेंगे। आज भी उसका परिवार किस तरीके से डरा हुआ, सहमा हुआ है, क्योंकि जातिवादी, मनुवादी जो हैं वो बलात्कारियों के फेवर में भी पंचायतें करते हैं। इससे अंदाजा लगाइए कि देश की हकीकत क्या है, सामाजिक ढांचा किस तरीके से बढ़ता जा रहा है, जातिवाद की जड़ें मजबूत होती जा रही हैं कि जब दलित बच्ची के साथ बलात्कार होता है, दलित बच्ची के साथ उत्पीड़न होता है, तमाम नेता जो हैं वो सहानुभूति के तौर पर वोट बैंक की राजनीति करने के लिए सड़कों पर आ जाते हैं, लेकिन उसके बाद ना मनीषा वाल्मीकि की फैमिली से कोई मिलता है, ना उस परिवार का दुख बांटने के लिए कोई जाता है। और सोचिए उनके आरोपियों को बरी कर देता है कोर्ट, इसके लिए कोई कहीं कोई प्रदर्शन नहीं दिखेगा, कहीं कोई चर्चा नहीं की जाएगी। शायद हम लोग कहीं ना कहीं बहुत स्वार्थी हो गए हैं, हम लोग सिर्फ और सिर्फ खुद का भला चाहते हैं। लेकिन सोचिए जो मनीषा पर गुजरी वो हो सकता है वो न जाने उस तमाम घटनाओं का रोजमर्रा की जिंदगी में कितनी महिलाएं, कितनी महिलाएं जो है मनीषा वाल्मीकि बन जाती हैं, किस तरीके से महिलाओं की सुरक्षा में सरकार अनदेखा कर देती है। और यही जब चुनाव सर पर हो तो देश के प्रधानमंत्री से लेके गृह मंत्री तक बड़े-बड़े वादे करते हैं, महिलाओं की सुरक्षा को लेके बड़े-बड़े होर्डिंग बैनर लगवाते हैं, लेकिन गंदी राजनीति की आड़ में किस तरीके से दलितों का, शोषितों का, वंचितों का, आदिवासियों का शोषण किया जाता है, उनके साथ बलात्कार किया जाता है, रातों रात बॉडी को जला दिया जाता है, नामो निशान मिटा दिए जाते हैं। और ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए होता है कि बहुजन समाज के लोग, S T, S C, O B C समाज के लोग पावर में नहीं है, कोर्ट कचहरी में नहीं है, सिस्टम में नहीं है। सोचिए जब राजा ही चोर होगा तो कैसे न्याय मिलेगा दलितों को, कैसे न्याय मिलेगा मनीषा को, कैसे न्याय मिलेगा बिल्किस बानो को, कैसे न्याय मिलेगा पायल तन्वी को, कैसे न्याय मिलेगा तमाम उन महिलाओं को जिनका बलात्कार हो जाता है, जिनकी एफआईआर तक दर्ज नहीं की जाती, जो लगातार उन्नाव का केस याद है, पूरे परिवार को बर्बाद कर दिया मनुवादी लोगों ने, जातिवादियों ने। सोचिए कांग्रेस पार्टी उन्नाव रेप पीड़िता की मां को उत्तर प्रदेश चुनाव में टिकट बांटने का काम करती है, लेकिन चुनाव के बाद ना कोई नेता उनकी गलियों में जाता है और ना ही कोई प्रवक्ता। सोचिए किस तरीके से आपकी बच्ची के बलात्कार को भी ये लोग राजनीतिक मुद्दा बना लेते हैं। गंदी राजनीति और जातिवाद की बलि चढ़ी इस बेटी मनीषा वाल्मीकि का गुनहगार कौन? इन मामलों में सबने सुर्खियां बटोरी, झूठे हमदर्द बने, लेकिन अंत में क्या हुआ? शर्म आती है समाज पर जिसने किसी के दुख का तमाशा बना के रख दिया। हाथरस रेप केस में सबसे बड़ी अपडेट है, कोर्ट ने सभी आरोपियों को बलात्कार के आरोप से बरी कर दिया है। केवल एक आरोपी को गैर इरादतन हत्या में उम्र कैद की सजा सुनाई। आरोप है चार साल पहले हाथरस में पीड़िता का बलात्कार करने के बाद हत्या कर दी गई थी। तो सोचिए ये हालत है देश की।
वो अलग बात है, देश के प्रधानमंत्री विकसित भारत बनाना चाहते हैं, वो विकसित भारत जिसमें खुलेआम महिलाओं का चीरहरण होगा। भाजपा दरिंदे लोगों की पार्टी तो है, लेकिन न्यायपालिका भी उन्हें बचा रही है। क्या भारत की न्यायपालिका खत्म हो गई है? ईवीएम ने न्यायपालिका को खत्म कर दिया है, जाहिर धिक्कार है। तो कोर्ट कचहरी पर भी सवाल खड़ा हो रहा है। मुबारक हो yogi_adityanath जी, आपकी पुलिस जिन्हें बचाना चाह रही है वो बच गए। हाथरस कांड याद है इस देश को, ये ना भूल गए। खबर है कि एविडेंस न मिलने के आधार पर आरोपियों को कोर्ट ने फिर छोड़ दिया। उनके लिए पीड़िता का बयान का कोई मोल नहीं। रेपिस्ट ठाकुर, मुख्यमंत्री ठाकुर, यहाँ तक कि जज भी ठाकुर। आप इससे अंदाजा लगाइए कि रातों रात मनीषा वाल्मीकि की लाश को जला दिया जाता है, सारे सबूत मिटा दिए जाते हैं। पीड़िता का बयान पूरी सोशल मीडिया पर वायरल है, किस तरीके से उसकी रीढ़ की हड्डी को तोड़ा गया था, सामूहिक बलात्कार किया गया था, जीभ को काटा गया था। और सोचिए इसके बाद भी न्यायालय कह रहा है, जातिवादी जजों का कहना है कि हम लोगों को सबूत नहीं मिले, इसे बलात्कारियों को बाइज्जत बरी कर दिया जाता है। सोचिए क्या हालत है दलितों की, पिछड़ों की, शोषितों की, आदिवासी महिलाओं की, कि आपका बलात्कार भी हो जाता है और आपको न्याय तक नहीं मिलता। शायद इस खबर से सिस्टम की नींव जरूर हिलेगी, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके घर में भी तमाम वो महिलाएं, किसी की माँ, बेटी, हो सकता है इस खबर से कुछ समाज में कुछ बदलाव आए। रेप को राजनीतिक मुद्दा ना बनाइए। इस मनीषा वाल्मीकि जैसी ना जाने कितनी बहन बेटियां इस तरीके से अपनी जान से हाथ, हाथ धो बैठी, जो आज भी संघर्ष कर रही हैं, जिनके परिवार दर दर की ठोकरें खा रहे हैं कि उनके बच्चियों को आज भी न्याय मिलेगा। इस खबर पर आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएँ, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएँ। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।